Hi everyone, welcome back to channel. और आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ share करूंगा कि नेक्स्ट वीक के लिए कौन से स्टॉक या कौन से सेटअप्स आपकी वॉच लिस्ट में होने चाहिए और सेक्टर के बारे में भी जानेंगे। एक अपडेट ये था कि अब से जो पोजिशनल आइडियाज है उसके लिए सेपरेट वीडियो नहीं आएगा। इसी वीडियो के जो सैटरडे को वीडियो आता है उसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पोजिशनल आइडियाज कौन से अच्छे लग रहे हैं। तो ये एक अपडेट है आपके लिए। और अगर वीडियो और चैनल का काम आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके जाइए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो अगर सेक्टर से स्टार्ट करें तो सबसे पहला जो सेक्टर आज हमने देखा बाउंस एक फार्मा के अंदर। फार्मा में एक अच्छा बेस है और टेन एंड ट्वेंटी के ऊपर आए तो ऑब्वियस है कि फार्मा के जो भी स्टॉक है वो आपकी वॉच लिस्ट में होने चाहिए एक अच्छे बाउंस के बाद। सो फार्मा एक पहला स्टॉक, फार्मा एक पहला सेक्टर जो आपकी वॉच लिस्ट में होगा। फार्मा के stocks जो अच्छा कर सकते हैं आने वाले हफ्तों में। मीडिया को अवॉइड करेंगे, ये अभी भी टेन एंड ट्वेंटी के नीचे है, एक बेस के पास है, लेकिन थोड़ा वेट करेंगे। पीएसई है, इसमें एक अच्छा breakout हमें देखने को मिला है, इसके ऊपर एक अच्छा breakout मिला है, तो हम देख सकते हैं पीएसई मेटल के जो स्टॉक है ये भी अपने जो लास्ट बेस था, जो अपना लास्ट सपोर्ट है, पहले रेजिस्टेंस था, अब सपोर्ट हो चुका, अब इस जोन से एक बाउंस लिया है मेटल ने भी। अगर आप देखिए यहाँ पे तो मेटल ने भी यहाँ से बाउंस लिया है, तो थोड़ा अगर ये यहाँ पे थोड़ा टाइम बिता दे, अगर ये वीक अगर यहाँ पे एक, एक बेस बना के फिर यहाँ से एक breakout होगा तो वो बेस्ट रहेगा। और अभी के लिए अगर जब आप नोट करेंगे कि यही सेटअप चल रहे हैं जो टेन एंड ट्वेंटी के पास है, क्योंकि बारह के बाद जो ट्वेल्थ सितंबर के बाद जो फॉल आया तब स्टॉक नीचे आया है, फिर बेस बना है यहाँ पे थोड़े दिन का और फिर यहाँ से breakout हो रहा है। हम जब स्टॉक की बात करेंगे तब वहां पे जाके देखेंगे। पीएसयू बैंक हमेशा अच्छा करता है, ये तीन महीने से अच्छा काम कर रहे हैं, तो पीएसयू बैंक आपकी वॉच लिस्ट में होंगे। So pharma PSU going for next week. आगे जाके देखते हैं और कौन से सेक्टर आपकी वॉच लिस्ट में हो सकते हैं। एनर्जी एक ऐसा सेक्टर जैसे मैंने आपको बताया कि ये ट्वेल्थ सितंबर का कैंडल है, इसके बाद स्टॉक ने अटेम्प्ट किया, सेक्टर ने अटेम्प्ट किया और फिर ये टेन एंड ट्वेंटी के पास एक ऐसा बेसिक सा पैटर्न बना रहा है। तो यही एक सेटअप जो मैं ऑब्जर्व किया कि रिपीटेडली हो रहा है, तो एनर्जी आपके वॉच लिस्ट में हो सकता है। सेम अगेन ये ट्वेल्थ सितंबर की कैंडल बनी है, एक अटेम्प्ट हुआ फिर से नहीं ऊपर, एक पीएसयू है जो ऊपर निकला, बाकी मोस्ट uh, जो सेक्टर्स है वो फेल हुए, वो ऊपर जाने से ट्वेल्थ सितंबर का जो हाई है उसको क्रॉस करने से फेल हुए। लेकिन अगर आप देखेंगे तो ये जो पुराना उसका रेजिस्टेंस था वहां पे सपोर्ट लेके एक बेसिक सा पैटर्न बनाया। रियल्टी एक अच्छा सेक्टर है, रियल्टी भी आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए, रियल्टी stocks नेक्स्ट वीक के लिए। So pharma, PSU bank and realty आप देख सकते हैं। एक ऑटो, सो ऑटो एक बहुत अच्छा, जैसा हमने लास्ट एक बार यहाँ से यहाँ से हमने ये ग्रैब किया था, हमने देखा था कि ऑटो में एक मूव आ सकता है, इसके बाद हमें एक क्लियर मूव मिला।
और बाद में अब यहाँ फिर से ये टेन एंड ट्वेंटी के पास थोड़ा और टाइम लेगा तो बेटर रहेगा auto. So auto I personally will think कि भाई थोड़ा टाइम ले ले, एक पूरा वीक ले ले और यहाँ पे कुछ कैंडल्स बन जाए और उसके बाद अगर मूव निकलता है यहाँ से तो एक अच्छा breakout वो होगा और अच्छा एक सस्टेनेबल मूव हमें मिलेगा। एफएमसीजी अवॉइड करेंगे, सर्विस सेक्टर भी अवॉइड करेंगे, कंजप्शन है उसको भी अवॉइड करेंगे। और निफ्टी आईटी अगर जाके देखें सो निफ्टी आईटी में भी थोड़ा टाइम लग सकता है बिकॉज आफ्टर ट्वेल्थ सितंबर एक फिर से एक थर्सडे की एक अच्छी डाउन कैंडल, बड़ी डाउन कैंडल मिली है, तो हमें थोड़ा टाइम चाहिए यहाँ पे फिर से। So pharma, PSU bank, realty, ये मेन स्टॉक हो गए। एक और जो सेक्टर मुझे अच्छा लग रहा है वो है रेलवे सेक्टर। रेलवे के स्टॉक भी काफी टाइट है, तो वो पूरा सेक्टर जाके देखिए, रेलवे stocks वहां पे कुछ हो रहा है तो वो भी आप अलग से चेक कर सकते हैं railway stocks. Mid cap small cap भी देख ही लेते हैं इस बार, क्योंकि आई एम एक्सपेक्टिंग, जैसे मैंने बताया कि I am expecting a move now. यहाँ पे जैसा आप देख रहे हैं जो यही सेटअप है मोस्ट ऑफ द stocks में यही सेटअप है। बारह के बाद वही मैं रिपीटेडली बता रहा हूँ कि बारह सितंबर का जो डाउनफॉल आया अब मिड कैप के मोस्टली stocks में यही है, हायर लो बना रहे हैं यहाँ पे एक बेस के अंदर। तो ऐसे सेटअप्स को जाके स्टडी करिए और वहां पे आपको एक अच्छा मूव मिल सकता है। तो ये एक अपडेट है सेक्टोरियल अपडेट, जो जहां पे आपको कौन से सेक्टर फोकस करने चाहिए नेक्स्ट वीक के लिए। अगर हम एफ एन ओ स्टॉक की बात करें तो एफ एन ओ स्टॉक में सबसे पहला जो मुझे अच्छा लग रहा है वो है H D F C A M C. यहाँ पे आप देख रहे हैं H D F C A M C में एक अच्छा बेस था पहले, यहाँ पे इससे breakout हुआ बेस से, एंड then ये फिर से टेन एंड ट्वेंटी के ऊपर अब ये फिर से बेस बना रहा है। तो यहाँ पे एक अच्छा मूव हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर एक दो दिन और यहाँ पे टाइट निकाल दे तो एक चैनल, एक लाइन से एक, एक अच्छा breakout हमें मिल सकता है यहाँ पे, something like this I am expecting. So H D F C A M C आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए। जो एक और स्टॉक है वो एफ एन ओ से नंबर टू, जिसका नाम टाटा कम्युनिकेशन। और टाटा कम्युनिकेशन में अगर आप देखें तो ये 12 सितंबर के हाई के बिल्कुल आसपास आके रुका है अभी, और अगर ये क्रॉस करता है अपने ऑल टाइम हाई फिर से क्रॉस करेगा ये। अगर आइडियली एक दो दिन लेके अगर breakout देता है यहाँ से तो वो बेस्ट रहेगा, बट अदरवाइज ये इसके ऊपर निकलता है तो ये अच्छा मूव दे सकता है टाटा कम्युनिकेशन। और वही जो मैंने बताया बारह के बाद अटेम्प्ट हुआ, फिर ये टाइट रेंज में गया यहाँ से। सो टाटा कम्युनिकेशन आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए फॉर कमिंग वीक। ये भी एक अच्छा सेटअप मुझे लग रहा है जो एक अच्छा परफॉर्म कर सकता है। जो, जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है डीएलएफ। अगर रियलिटी मैंने आपको बताया कि रियलिटी अच्छा कर सकते हैं तो डीएलएफ रियलिटी में जाके देखें तो यहाँ पे भी लुक एट दिस, एक कैंडल और ये टेन एंड ट्वेंटी के आसपास यहाँ पे टाइट हो रहा है, तो एक अच्छा यहाँ पे breakout मिल सकता है हमें डीएलएफ के अंदर भी। अगर 534, 535 अगर क्रॉस करता है, थोड़ा टाइट रेंज। अगेन ये जो सेटअप हम डिस्कस करते हैं कि कोई भी डायरेक्ट बाई या सेल एडवाइस नहीं होगी, आपको जाके स्टडी करना होगा और अगर आपको वो लगे ठीक कि भाई हाँ ये स्टडी ठीक है आपकी खुद की, तभी जाके आप वहाँ पे बाई या सेल एग्जीक्यूट करेंगे। मेरे आ, कहने पे आप कुछ भी बाई या सेल एडवाइस नहीं करेंगे, मैं आपको कोई बाई या सेल एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। सो ये एक टाइट रेंज एक्सपेक्ट ये कर सकते हैं कि यहाँ पे दो तीन दिन अगर टाइट मिल जाए इस रेंज में, अगर एक कोई इनसाइड बार भी मिल जाए तो वहाँ पे एक अच्छा मूव एक्सपेक्ट कर सकते हैं आप डीएलएफ के अंदर। तो एंड जो लास्ट स्टॉक है एफ एन ओ से वो है टोरेंट पावर। और टोरेंट पावर में देखें तो ये भी अपने हाई के आसपास, अपने 52weekhigh है कि ऑल टाइम हाई है, I guess all time high की है ये अपने ऑल टाइम हाई के आसपास अगर आप जैसे देखें यहाँ पे ये डेली चार्ट है टोरेंट पावर का। लुक एट दिस, एक टाइट रेंज सा क्रिएट कर रहा है यहाँ पे और ये इसका हाई है यहाँ पे four seven forty nine, so seven fifty के आसपास। तो ये एक बहुत अच्छा सेटअप प्रिपेयर हो रहा है, एक टाइट रेंज में चल रहा है, तो ये आपको फोकस करना चाहिए। देखिए यहाँ पे पहले एक breakout हुआ, उसके बाद टाइट रेंज बना था, तो ये रिपीटेडली होता जाएगा। लुक अगेन यहाँ पे एक बेस से बाद यहाँ पे फिर से टाइट रेंज बनाई थी और फिर एक breakout हुआ था। तो ऐसे सेटअप अच्छा काम करते हैं। तो फोकस करिए टाटा सॉरी फोकस करिए टोरेंट पावर के ऊपर भी, और, और भी पावर के स्टॉक अगर आपको अच्छे लगे तो आप जाके वो भी चेक कर सकते हैं। तो ये कुछ अपडेट थी एफ एन ओ stocks के लिए। और अगर हम कैश स्टॉक की बात करें तो कैश स्टॉक में जो सबसे पहला मुझे अच्छा लग रहा है वो है पीपीएल प्रकाश पाइप लिमिटेड। और यहाँ पे अगर जाके देखें अगेन जो मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया कि टेन एंड ट्वेंटी के पास जो स्टॉक अच्छा टाइट रेंज में चल रहा है, बिल्कुल यहाँ पे वॉल्यूम देखिए एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम से breakout हुआ और उसके बाद बिल्कुल ड्राई वॉल्यूम है। तो अगर यहाँ इसके ऊपर निकलता है 266, 267, तो ये एक अच्छा काम कर सकता है पीपीएल। तो ये पहला स्टॉक है जो आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए, प्रकाश पाइप लिमिटेड। जो हमारा सेकंड स्टॉक है वो है रेपको होम। अगर रेपको होम देखें तो एक बहुत ही बेहतरीन बेस है रेपको होम के अंदर, और अगेन सेम टेन एंड ट्वेंटी के पास टाइट है और यहाँ से आप एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो काफी अच्छा एक बेस में एक ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ। और यहाँ पे अगर आप स्मॉलर टाइम फ्रेम पे एक तो देखेंगे यहाँ पे तो हायर लोस भी यहाँ पे लग रहे हैं स्टॉक के अंदर। तो ये बारह के बाद ये एक टाइट रेंज में जा रहा है स्टॉक रेपको होम, तो ये भी एक आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए। एक अच्छा काम देख सकते हैं आपको 394, 395 के ऊपर रेपको होम, तो ये भी एक आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है आईओएलसीपी।
और आईओएलसीपी में अगर आप देखें तो अगेन एक स्ट्रॉन्ग बाइंग हुई थी यहाँ पे, उसके बाद स्टॉक नीचे आने लगा, लेकिन ये अपने जो लास्ट जो breakout रेंज है, अपना जो लास्ट बेस था उसके पास अब फिर से कंसोलिडेट करा है टेन एंड ट्वेंटी के पास। तो अगर ये स्टॉक यहाँ पे कुछ दिन, एक दो चार दिन और निकाल के अगर ये breakout देता है तो एक बहुत अच्छा breakout साबित होगा। एंड जब ये स्टॉक नीचे आए, नोटिस दिस वॉल्यूम, ये वॉल्यूम कुछ ज्यादा नहीं है। जब ये स्टॉक ऊपर गया तो वॉल्यूम बढ़ा है, जब नीचे है तब इतना कुछ वॉल्यूम नहीं है। तो आईओएलसीपी एक अच्छा स्टॉक है जो आप नेक्स्ट वीक के लिए अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। और जो हमारा लास्ट स्टॉक है वो पेपर स्टॉक है, आंध्रा पेपर। और पेपर के स्टॉक लास्ट वीक भी मैंने बताया था और इस वीक भी मुझे लग रहा है कि आंध्रा पेपर या जीके पेपर भी एक अच्छा सेटअप है। तो पेपर के स्टॉक बहुत ही टाइट, एक सेकआउट भी है, ट्वेंटी से बाउंस भी हुआ है, एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंडिंग स्टॉक बारह से ऊपर चल रहा है, बारह सितंबर के ऊपर है ये स्टॉक। तो ये स्टॉक आपकी वॉच लिस्ट में होना चाहिए, आंध्रा पेपर। और ये थी अपडेट कैश स्टॉक के बारे में नेक्स्ट वीक के लिए जो मुझे अच्छे लग रहे हैं। अगर हम पोजिशनल ट्रेड आइडियाज के बारे में बात करें जो इस हफ्ते से जैसे मैंने आपको बताया कि इस इसी वीडियो में हम कवर करेंगे, तो उसके लिए जो मुझे अच्छा लग रहा है वो है एमआरपीएल। और एमआरपीएल में अगर देखे जाके तो वीकली चार्ट पे मुझे एमआरपीएल बहुत अच्छा लग रहा है। ऑलरेडी डेली पे भी है ही अच्छा, और अगर वीकली पे जाके देखें तो ये कुछ सेटअप है एमआरपीएल का। और पिछले कुछ वीक से अगर आप देखेंगे कि स्टॉक एक टाइट रेंज में, इसकी क्लोजिंग भी अगर आप नोट करें थ्री वीक टाइट क्लोज है इस हफ्ते। और अगर आप दो तीन हफ्ते और देखें तो वहां पे बिल्कुल पॉज सा एक स्टॉक नहीं लिया है, ऊपर जाता हुआ स्टॉक पॉज ले रहा है और टेन से बाउंस भी मिला है। तो ये एक सेटअप है जो मुझे अच्छा लग रहा है। लास्ट हफ्ते हमने share किया था मान इंफ्रा, वो भी कुछ ऐसा ही सेटअप था। तो एमआरपीएल एक ऐसा सेटअप है जहां पे हम आ, देख सकते हैं कि एमआरपीएल पोजिशनली एक अच्छा मूव दे सकता है। आ, इसका अगर टारगेट देखें तो I am expecting a target, यहाँ से सबसे पहले ये अपना ये हाई क्रॉस करेगा। सो 127 तो मैं इसको पकड़ के चल रहा हूँ, अगर ये यहाँ, यहाँ से निकलता है तो 127 तक तो जा सकता है। और इसके लिए आपको स्टॉप लॉस जो है वो आप यहाँ कहीं पे टेन तो एटी एट, एटी नाइन के स्टॉप लॉस से अगर आप तो बाय करें, इसके ऊपर अगर आप बाय करते हैं तो एट नाइन्टी सिक्स के ऊपर आप नाइन्टी सेवन के ऊपर आप अपनी बाय देख सकते हैं, क्योंकि एक टाइट रेंज में है, एक कॉन्ट्रैक्शन बार भी है, वॉल्यूम भी थोड़े नीचे आए, तो एक अच्छा सेटअप है। तो इसमें थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको और एमआरपीएल में। और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये टारगेट कुछ 127, 125 के टारगेट देख सकते हैं। उसके बाद हम रिव्यू करेंगे। तो ये एक पहला आइडिया है एमआरपीएल का। और जो सेकंड आइडिया है वो है वेरोक इंजीनियरिंग।
और वहां पे अगर आप देखेंगे वेरोक इंजीनियरिंग में तो उसका breakout भी अभी ड्यू है। और वहां पे भी अगर आप देखेंगे तो बहुत अच्छा एक स्ट्रॉन्ग साउंड बेस है वेरोक इंजीनियरिंग के अंदर। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मल्टी ईयर breakout हमें देखने को मिलेगा और 2009 सो ऑलमोस्ट चार साल का breakout हमें देखने को मिलेगा 525 के ऊपर। तो ये आपको ट्रैक करना होगा। अगर ये रिपीट होता है I guess, अगर ये इनसाइड बार के ऊपर निकलता है थोड़ी बाइंग तब करेंगे, आपको फिर से एक मौका मिलेगा यहाँ पे बाय करने का। लेकिन ये एक स्टॉक अपनी रडार में रख सकते हैं कि जब ये यहाँ से अपने चार साल के रेंज से ऊपर निकलता है तब आप यहाँ पे अपना बाई इनिशिएट कर सकते हैं। और वो जो breakout होता है उस कैंडल का लो लेके आप अपने stop loss weekly basis stop loss से आप चल सकते हैं। उसका लो आठ या दस परसेंट पकड़ के भी आप चल सकते हैं। अगर ये सेटअप नेक्स्ट वीक भी रिपीट हुआ तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी मुझे ये अच्छा लग रहा है एंड मार्केट थोड़ा सा सेटल हो रहा है। अगर इस वीक में मूव मिलता है तो ये भी कंटिन्यू कर सकता है। तो ये एक और स्टॉक पोजिशनल ट्रेड आइडियाज जो नेक्स्ट वीक के लिए आप देख सकते हैं या आने वाले कुछ हफ्तों के लिए आप ट्रैक कर सकते हैं। बेस्ट यही रहेगा अगर ये सेटअप एक हफ्ता या दो हफ्ता और ले ले यहाँ पे, अगर यहाँ पे कंसोलिडेट करता है, मुझे ये ज्यादा पसंद आता है कि अगर कोई फ्लैगी हिस्सा कंसोलिडेशन मिले और उसके बाद breakout मिलता है तो वो एक breakout अच्छा मूव दे सकता है। तो बस ये कुछ अपडेट है पोजिशनल आइडियाज के बारे में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ चैनल के लिंक को share करिए और that's it for today. Thank you for your time.